Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैंने ये tyre से बना हुआ planter दिखाया है, तो आइए देखते हैं कि इस planter को हमने कैसे बनाया है। ये मारुति स्विफ्ट का 15 इंच का tyre है। इस tyre के इस पोर्शन में चौक की हेल्प से हमको मार्किंग करनी है। बेसिकली हमें पेटल्स ड्रॉ करने हैं और इस पैटर्न में ड्रॉ करने हैं। अब हमने चौक की हेल्प से पेटल्स को ड्रॉ किया है और इन पेटल्स पे हमने नंबरिंग भी की है, जिससे कि हमें पूरे tyre को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने में सुविधा रहे। हम tyre को शार्प नाइफ़ की हेल्प से कट करेंगे। नाइफ़ में नोक होनी चाहिए, क्योंकि नोक की हेल्प से ही हम इसको इस रबड़ के अंदर डालेंगे और फिर इस नाइफ़ को आगे की तरफ पुश करते हुए हमें ये पेटल्स को कट करना है। अब ये tyre ऑलमोस्ट कट चुका है, इसमें सिर्फ दो पेटल्स बाकी हैं, उनको भी कट करेंगे। क्योंकि हम एक शार्प नाइफ़ का यूज़ कर रहे हैं तो ये काम बहुत ही सावधानी से करना है। नाइफ़ को अंदर बाहर पुल करते हुए आगे की तरफ कट करना है, पहले एक साइड से फिर दूसरी साइड से। पूरी तरीके से कट चुका है। इससे हमें दो पोर्शन मिले हैं। जिस पोर्शन पे नंबरिंग है उस पोर्शन का यूज़ हम स्टैंड बनाने के लिए करेंगे और दूसरे पोर्शन का यूज़ हम planter बनाने के लिए करेंगे। अब हम tyre को पलटेंगे। अब tyre की cutting वाली साइड को नीचे कर लेंगे और tyre की एज को एड़ी की सहायता से अंदर की तरफ पुश करेंगे। जब आप पुश करेंगे तो उसकी cutting वाली साइड कुछ कुछ बाहर आने लगेगी, जिसको आपको हाथ से पकड़कर बाहर की तरफ खींच लेना है। ऐसे tyre पलटने की स्टार्टिंग होगी। फिर आपको tyre की एज को एड़ी की हेल्प से ऐसे ही अंदर की तरफ पुश करना है और उसके पेटल्स को बाहर की तरफ खींच लेना है। हम इसी तरह से पूरा tyre पलट लेंगे और जब एंड में थोड़ा सा tyre बचे पलटने के लिए, तब हमें हाथों का यूज़ करके उस tyre को पलटना होगा।
अब ये टायर ऑलमोस्ट पलट गया है। जैसे कि मैंने बोला था कि जब एंड में थोड़ा सा टायर बचेगा तो हमें पूरी तरह से हाथों से ज़ोर लगा के ही इस टायर को पलटना है और फिर पैरों की हेल्प से टायर को एक सा कर देना है। फाइनली planter को कुछ इस तरह से अरेंज करने वाले हैं। सबसे नीचे स्टैंड, फिर छोटा टायर, उसके ऊपर बड़ा planter को अरेंज करेंगे। अब हमने इस planter को paint कर लिया है, फिर हमने इस पर आर्ट वर्क किया है। अब हमारे planter के तीनों पार्ट रेडी हो गए हैं। अब हमें इन तीनों पार्ट को आपस में जोड़ना है। इनको आपस में जोड़ने के लिए हम स्क्रू का यूज़ करेंगे। सबसे पहले स्टैंड को छोटे टायर पे उल्टा करके रखेंगे और चार स्क्रू की हेल्प से इन दोनों पोर्शंस को आपस में जोड़ देंगे। इनको जोड़ने के लिए हम एक स्क्रू ड्राइवर का यूज़ करेंगे। स्क्रू ड्राइवर से हमें इन स्क्रू को अंदर की तरफ पुश करते हुए टक करना है, क्योंकि अगर इसको सीधा सीधा लगाएंगे तो ये बाहर की तरफ से नज़र आएंगे, इसलिए हमें थोड़ा अंदर पुश करते हुए ही इसको फिक्स करना है। अब आप देख सकते हैं कि चारों स्क्रू को अंदर फिक्स कर दिया गया है। अब ये दोनों पोर्शन अच्छे से जुड़ गए हैं। अब इसके ऊपर हम planter का ऊपर वाला पोर्शन फिक्स करेंगे और वैसे ही स्क्रू की हेल्प से ही फिक्स करेंगे। चार स्क्रू लेके उनको चारों डायरेक्शन में स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से अंदर की तरफ पुश करते हुए हमें फिक्स करना है।
अब इसमें चारों स्क्रू अच्छे से लगा दिए गए हैं। अब ये planter रेडी है। अब आप देख सकते हैं कि इस planter के तीनों पोर्शन आपस में अच्छे से जुड़ गए हैं। अब हमें इसके सेंटर पोर्शन को कवर करना है। इसके सेंटर पोर्शन को कवर करने के लिए हम इसी साइज़ का कोई बाउल यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई फाइबर शीट यूज़ कर सकते हैं। अब हमारा tyre से बना हुआ planter पूरी तरह से रेडी हो चुका है। अपने अपकमिंग वीडियोस में मैं इस planter में प्लांट्स लगा के इसका फाइनल लुक कैसा लगता है वो भी आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करूँगी। साथ ही डिफरेंट साइज़ के टायर्स यूज़ करने से और डिफरेंट टाइप्स की कटिंग्स करने से planters का लुक कैसा आता है ये भी आप सभी के साथ में ज़रूर शेयर करूँगी।